Good evening friends, my name is Raj और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल Raj Technical Analysis। आज का डेट है 1 जून 2021। आज हम लोग जिस शेयर के ऊपर बात करने वाले हैं उसका नाम है jtekt india। But video शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको रेगुलर अपडेट मिलता रहे। और कोई भी कंपनी के ऊपर अगर आप वीडियो बनवाना चाहते हैं तो प्लीज़ मेरे कमेंट बॉक्स पे ज़रूर लिखिए ताकि मैं उस पर जल्द से जल्द research करके वीडियो बना सकूँ। और मेरे वीडियो पूरा देखा कीजिए, पूरा वीडियो देखेंगे तो आपको कहीं ना कहीं टिप्स मिलेगी जो आपको share Analysis में काफ़ी मदद करने वाली है। अब बात करते हैं मेरे चैनल की यूएसपी की। मेरे चैनल की यूएसपी है कि मैं आपको डेट के साथ वीडियो बनाता हूं और आपको सही सपोर्ट और रेजिस्टेंस बताने की कोशिश करता हूं। मेरे चैनल की दूसरी बड़ी यूएसपी यह है कि मैं हर संडेज को मंथली प्रीव्यू बनाता हूं और पिछले महीने मैंने जो भी शेयर के ऊपर वीडियो बनाए हैं उसके इस महीने आपको फिर से प्रीव्यू बनाकर अपडेट कराता हूँ उसके अपडेटेड सपोर्ट और रेजिस्टेंस से, ताकि जितने भी मेरे सब्सक्राइबर है, रेगुलर व्यूअर है, अगर इन शेयर्स पर वो इन्वेस्ट कर रहे हैं तो उनको रेगुलर बेसिस पर इनके सपोर्ट और रेजिस्टेंस मिलते रहते हैं। साथ में आप मेरी प्लेलिस्ट में भी जाके देख सकते हैं, वहाँ पर भी मैंने कैटेगरी वाइज क्लासिफिकेशन किया हुआ है। अब बात करते हैं आज का जो क्लोजिंग है 1 जून 2021 पे jtekt india की जो क्लोजिंग है वो है 111.85। 52 वीक लो अगर आप इसका देखेंगे तो फोर्टी सेवन रुपीज़ थर्टी पैसे और 52 वीक हाई है इसका 122.95। अब आप लोग गेस कीजिए दिसंबर 2021, दिसंबर 2022 और दिसंबर 2023 में इसके क्या टारगेट होंगे, क्या ये 200 प्लस जाएगा या नहीं जाएगा? आपको क्या लगता है मेरे कमेंट बॉक्स पे ज़रूर बताइए। अब बात कर रहे हैं रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट में आपको ये तीनों ग्रीन में दिख रहे हैं, प्लस 122.59%, प्लस 4.88% और प्लस 12.47%। अब बात करते हैं कंपनी के ओवरव्यू के बारे में। जैसे मैं आपको हम हर वीडियो में बताता हूँ कि कोई भी कंपनी हो उस कंपनी की साइट पे जाइए, कंपनी क्या प्रोडक्ट्स बनाती है, क्या सर्विसेज देती है, ये आपको पता होना चाहिए before investing on that share और stock you can say, even if you are doing the trading और अगर आप इन्वेस्टिंग कर रहे हैं तो भी। अब ये जो कंपनी है ये ऑटोमोटिव सेक्टर में आती है, ऑटो एंसिलरीज में है। काफ़ी शेयर्स के ऊपर मैंने ऑटो एंसिलरीज के काफ़ी शेयर्स के ऊपर मैंने वीडियो बनाए हुए हैं। Formally is known as Sona, Sona Koyo steering systems limited. Products are steering bearing, steering है, बियरिंग है एंड मशीन टूल्स है। एंड सबसे अच्छी बात है कि एक जापानीज कॉर्पोरेशन है जो कि, uh, created in January 2006 upon the merger of two companies, that is Koyo Seiko company and Toyota machinery USA. The company is India's largest manufacturer of steering system for passenger cars, utility vehicles and light commercial vehicles. जैसे मैंने आपको बताया ऑटो एंसिलरीज में है, ऑटो एंसिलरीज में ये लोग स्टीयरिंग सिस्टम्स इनका मेन प्रोडक्ट है। अब आप लोग खुद एनालिसिस कीजिए कि फ्यूचर में ये प्रोडक्ट यूज़ होने वाले हैं या नहीं होने वाले।
सेकंड प्लस पॉइंट क्या है, इसमें जापानीज कॉरपोरेशन है। जापानीज़ का आपको मालूम है, दूसरे कंट्री से अगर कंपेयर करेंगे तो जापानीज़ को ज़्यादा प्रेफरेंस दिया जाता है। और मैं अपने चैनल के थ्रू किसी को बाई या सेल का रिकमेंडेशन तो नहीं देता, बट डेफिनेटली सपोर्ट पे बाई करो और रेजिस्टेंस पे सेल करो, इतना ज़रूर बताता हूँ। रिस्क आपका है, प्रॉफिट आपका है, लॉस आपका है, सब आपका है। हाँ, मैं सिर्फ आपको कहीं ना कहीं गाइड कर रहा हूँ। अब बात करते हैं हमारे चैनल की यूएसपी की, जो है सपोर्ट और रेजिस्टेंस। आज के डेट पे एज पर चार्ट इसका जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट वन है वो नाइन्टी रुपीज़ है, सपोर्ट टू हंड्रेड है और सपोर्ट थ्री हंड्रेड टेन, रेजिस्टेंस वन भी हंड्रेड टेन है, रेजिस्टेंस टू हंड्रेड ट्वेंटी और रेजिस्टेंस थ्री है इसका वन थर्टी। अब अगर टेक्निकल चार्ट देखेंगे तो ये टू हंड्रेड डे ई एम ए के ऊपर है, आर एस आई भी इसका सिक्सटी सेवन है। लॉन्ग टर्म के लिए मैं डेफिनेटली इस शेयर के पर्सनल राय बताऊंगा। मैंने जैसे पहले भी बताया, मैं किसी को बाई या सेल का रिकमेंडेशन नहीं देता, बट डेफिनेटली जो मैं बोलता हूँ सपोर्ट पे बाई करो, रेजिस्टेंस पे सेल करो और सपोर्ट पे आने तक का वेट करो। अब बात करते हैं थोड़ा टेक्निकल चार्ट्स देखते हैं। जैसे मैं अभी काफ़ी ग्राफ्स में दिखा रहा हूँ ताकि मेरे सब्सक्राइबर को वो चीज़ समझ में आए। कोई कोई पॉइंट टेक्निकल चार्ट्स की बोलता हूँ, जैसे मैं बॉलिंजर बैंड का आप लोगों को हमेशा बोलता हूँ, जब भी बैंड नैरो होते होते जाएगा तो किसी भी डायरेक्शन में स्पीड में जा सकता है। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो ये अप आ गया, नैरो हुआ था और अप आ गया, सॉरी। अभी अगर आप देखेंगे ये एक ही फेज में था, बट अचानक इसमें नैरो आया और ये देखिए कितना बड़ा। अब दूसरा, दूसरा जो कई लोग मेरे को कैंडल स्टिक के बारे में पूछते हैं, कैंडल स्टिक अगर आप एक चीज़ नोट करेंगे यहाँ पे, ये कौन सा कैंडल है, ग्रीन के बाद वाला, ऐसे लेता हूँ तो आप लोगों को क्लियर होगा। ये कौन सा कैंडल है, doji, is it doji candle है ना। अब देखो ये ऊपर जा रहा था, ये नीचे हुआ है। लेट्स सी, इसके लिए मैंने आपको बताया हंड्रेड टेन पे सपोर्ट है, हंड्रेड टेन पे ही रेजिस्टेंस है। अब ये किस डायरेक्शन पे जाएगा ये आने वाला टाइम बताएगा। बट आप लोग अगर करना चाहते हैं तो मैंने जैसे आप लोगों को पहले भी बोला है कि कम सौ डेढ़ सौ के बीच में आपको कितनी क्वांटिटी लेना है ये मेरे सब्सक्राइबर अच्छे से जान चुके हैं। रिस्क फ्री ट्रेड कीजिए, सुकून से ट्रेड कीजिए, प्रॉफिट रेगुलर बेसिस पे बुक की, बुक किया कीजिए। इससे बढ़कर और कुछ नहीं है। अगर आप इतना सीख जाएंगे, ट्रस्ट मी, आपको प्रॉफिट होगा ही होगा। बट अगर आप you know करना है यार, आज तो मेरे को ट्रेड करना है, आपको भले ही कोई चीज़ समझ में नहीं आ रही है बट ट्रेड करना है, देन डेफिनेटली लोगों को वहीं पे प्रॉब्लम होता है, वहीं पे नुकसान होता है। क्या आपने ऐसी गलती की है कि भाई आपका पता नहीं चल रहा है बट हाँ ट्रेड करना है, इसके लिए आपने किया, तो डेफिनेटली आपको नुकसान होगा उसमें। बट एनीवेज, उम्मीद करता हूँ आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे। अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। जैसे मैं आपको सपोर्ट करता हूँ सही सपोर्ट और रजिस्टेंस देकर, उस तरह आप भी मुझे सपोर्ट कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और आगे आपके फैमिली फ्रेंड्स में मेरे वीडियोस फॉरवर्ड कीजिए जो लोग भी शेयर मार्केट में ट्रेडिंग कर रहे हैं, इन्वेस्टिंग कर रहे हैं, ताकि ये इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन उन तक भी पहुँच सके। और ये मेरी ईमेल आईडी है Raj market analysis at the rate Gmail dot com. आपको कोई भी डाउट है आप मेरे कमेंट बॉक्स पे भी पूछ सकते हैं या मेरे ईमेल आईडी पे भी पूछ सकते हैं। Thank you so much, have a nice day.